नमस्कार मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं इस प्रोग्राम में जिसका नाम है पंद्रह Steps जीवन बीमा पॉलिसी बेचने के। जीवन बीमा पॉलिसी बेचने के पंद्रह Steps क्या हैं, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर कोई भी इंश्योरेंस एजेंट सफल होना चाहता है, सक्सेसफुल होना चाहता है, तो उसको पंद्रह Steps फॉलो करने पड़ते हैं। ठीक है मेरे दोस्तों, सो वो पंद्रह स्टेप अगर आप सीख लें और अपने जीवन में उसको अप्लाई करें और समझें कि हर स्टेप में मुझे क्या करना चाहिए, तो आप एक बेहतर, एक शानदार सेल्समैन बन सकते हैं। तो बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। Each and every step is very very important. हर एक स्टेप बड़ा महत्वपूर्ण होता है और हर स्टेप में आपको क्या करना चाहिए वो आपको ध्यान से सुनना। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे दोस्तों आज का प्रेजेंटेशन। सो आप एक बेहतर इंश्योरेंस सेल्समैन बने और अपने बिजनेस में बेहतर कार्य कर सके। Let's start. तो मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, 15 Steps for selling insurance policies. जीवन बीमा की पॉलिसीज बेचने के वो पंद्रह तरीके क्या हैं, वो पंद्रह Steps क्या हैं, एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मेरे दोस्तों, सबसे पहले step number one, step number one, step number one क्या है? स्टेप नंबर वन कहता है कि find the suspect and prospect to approach. आपका सबसे पहला स्टेप है कि आपको लोग ढूंढने हैं, लोगों को फाइंड आउट करना है, किसको ये बीमा समझाना है। जब वो ऐसा हो जाए तो स्टेप नंबर टू, आप अपने प्रोस्पेक्ट की इंफॉर्मेशन निकालें, उसके बारे में अधिक से अधिक जानकारी निकालें। जब जानकारियां आपके पास इकट्ठा हो जाएं तब आप उसको अपॉइंटमेंट के लिए टेलीफोन करें, आप उसको कॉल करें कि भाई मैं आपसे कब मिल सकता हूं। ठीक है मेरे दोस्तों, सो जब आप अपॉइंटमेंट आपका सेट हो जाएगा तब आपको तैयारी करनी है कि मैं अपने कस्टमर से जब मिलने जा रहा हूं तो मिलने कैसे जाऊं, क्या-क्या तैयारी होनी चाहिए, जाने से पहले क्या तैयारी होनी चाहिए, जाने उस समय जब उसके पास बैठेंगे तो क्या तैयारी होनी चाहिए, और उसके बाद भी आफ्टर सेल्स मुझे क्या-क्या करना चाहिए। ठीक है मेरे दोस्तों, तो उसकी प्रोफाइल आपने स्टडी किया, आपने उसकी नीड को समझने की कोशिश की, आपने ये भी पता लगाया कि उसके लिए कौन सा प्रोडक्ट बेहतर है, और आपके पास एक दो प्रेजेंटेशन रेडी होना चाहिए कि जो उसको दिखाना है। ये तैयारी हो गई। अब स्पेशल प्रोडक्ट आप स्टडी करिए कि भाई मुझे इसको एक स्पेशल प्लान बताना है, इसको, इसके लिए स्पेशल प्रेजेंटेशन तैयार करना है, वो आप रेडी रखिए आपके पास। और उस प्रोडक्ट की क्या खास बात है, उस प्रोडक्ट में क्या क्या ऑब्जेक्शन आ सकता है, उस प्रोडक्ट को आपने समझ लिया। समझने के बाद आप अपना ब्रीफ केस, अपना बैग जो आप क्लाइंट के पास लेके जाते हैं उसको चेक करिए। स्टेप नंबर सिक्स है कि आपके पास जितने फॉर्म होने चाहिए, जो डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए बैग में है कि नहीं है। कोई लीफलेट, कोई ब्रोशर आपने बनाया है, प्रोफाइल आपने बनाया है, वो आपके पास होना चाहिए। आपका ड्रेस, आपका पेन, पैड सब एकदम बढ़िया होना चाहिए, हाई क्वालिटी होना चाहिए। तैयारी हो गई, अब आप उसको मिलने जाते हैं तो आपकी एंट्री भी बहुत जबरदस्त होनी चाहिए। जब किसी से आप मिलते हैं तो आपकी एंट्री भी बहुत पावरफुल होना चाहिए, आपकी एंट्री भी बहुत जबरदस्त होना चाहिए मेरे दोस्तों। और एंट्री के बाद आपकी जो बातचीत है, मैं हमेशा बोलता हूं कि आपके जो शब्द है ना, वो डिसाइड कर देते हैं क्लाइंट को कि आगे क्या होने वाला है। तो आपकी जो प्रेजेंटेशन, आपका जो कम्युनिकेशन है, वो बहुत जबरदस्त होना चाहिए। जब ये होने के बाद स्टेप नंबर एट कहता है कि आप सुनिए, ध्यान से कस्टमर को सुनिए और एनालाइज करिए कि उसकी नीड क्या है और उसकी नीड को फिर उसको बताइए, जनरेट करिए कि सर आपको क्या-क्या जरूरत है, आपको इंश्योरेंस क्यों लेना चाहिए। अब इसके बाद आता है स्टेप नंबर नाइन कि मैं उसकी जरूरतों को समझा, समझने के बाद मैंने ये जानने की कोशिश की कि इसको कहां-कहां पे नीड है इंश्योरेंस प्रोडक्ट की। और जब आपको नीड पता चल गई तब आपने क्या किया, उसके नीड, ध्यान देखिएगा, उसके नीड में आपका प्रोडक्ट फिट करिए, यानी कि जो गैप है वो फिल होना चाहिए, जो गैप है वो फिल होना चाहिए। तो आप उसकी नीड में अपने प्रोडक्ट को बताइए कि मैं आपकी ये नीड है, इसके लिए मेरे पास ये प्रोडक्ट है। अब इसके बाद हो सकता है कि कस्टमर कुछ सवाल करे, कुछ क्वेश्चन करे, जिसको हम ऑब्जेक्शन कहते हैं। तो आपकी बातचीत बड़ी इंप्रेसिव होनी चाहिए, बहुत इफेक्टिव होनी चाहिए और आपको ऑब्जेक्शन हैंडलिंग आना चाहिए। ऑब्जेक्शन हैंडलिंग करने के लिए स्टेप बारह बहुत महत्वपूर्ण है, इमोशंस का यूज करना, यानी कि कुछ ऐसी बातें बोलना जिससे व्यक्ति को इमोशनल हो जाए, उसको लगे कि यस इंश्योरेंस का प्रोडक्ट मेरे लिए और मेरे परिवार के लिए बहुत जरूरी है। तो इमोशन का यूज करना हमारे को आना चाहिए कि हम कौन सा डायलॉग बोलेंगे जिससे क्लाइंट इमोशनल हो जाएगा।
आपकी बातचीत, आपकी वॉइस एकदम बढ़िया, स्वीट, क्लियर एंड हम्बल होनी चाहिए, जिससे उसके दिल में असर होना चाहिए। ये होने के बाद मेरे दोस्तों और आगे बढ़ेंगे और आप अपना आई कांटेक्ट और अपना फेशियल एक्सप्रेशन और बेहतर बनाइए ताकि आपकी बातों में कॉन्फिडेंस दिखे। ठीक है, लोगों को यह समझाइए कि लाइफ इंश्योरेंस की पॉलिसी अभी लेना क्यों जरूरी है, मतलब अर्जेंसी क्रिएट करिए, उसको नीड के साथ साथ अर्जेंसी भी दिखाइए कि अभी लेना जरूरी है। उसके बाद भी अगर कोई ऑब्जेक्शन वो डालता है तो ध्यान से सुनिए और उसको हैंडल करिए कि जैसे वो बोलता है पैसा नहीं है, या मैं सोच के बताऊंगा, या मैं अपनी वाइफ से पूछ लूं, या मेरे पास पहले से एजेंट है, जो भी ऑब्जेक्शंस आते हैं उसको ध्यानपूर्वक सुनिए और उसको हैंडल करिए। उसके बाद ऑब्जेक्शन हैंडलिंग के बाद आता है क्लोजिंग। क्लोजिंग मतलब चेक मांगना। तो यहाँ पे यस यस टेक्निक, यानी कि क्लाइंट को ऐसा कोई प्रश्न मत पूछिए जिसमें नो होने का चांस हो। हमेशा ऐसे प्रश्न पूछिए जिसमें सिर्फ हाँ ही निकलेगा। जैसे आप अपने परिवार से प्यार करते हैं तो हमेशा व्यक्ति हाँ बोलेगा। तो ऐसे सवालों को पूछिए जिस सवालों से यस निकले मेरे दोस्तों। और उसके बाद अगर आपको चेक मिल जाए तो उसको धन्यवाद दीजिए, उसका शुक्रिया अदा करिए और उसको बताइए कि आपने अपनी फैमिली के लिए एक बेहतर निर्णय लिया है, एक बेहतर डिसीजन लिया है आपने। तो ये जो पंद्रह Steps हैं, अगर आप इसको फॉलो करिए, क्योंकि जो मेरे नए एडवाइजर्स हैं जो इंश्योरेंस के बिजनेस में नए नए आते हैं, वो समझ नहीं पाते कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे क्या करना चाहिए। तो आप सभी को ये पंद्रह Steps फॉलो करने चाहिए, आप सफल हो जाएंगे मेरे दोस्तों। Thank you very much. और आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि आप जैसे और बहुत सारे जो अभी करता है, आप जैसे और बहुत सारे जो इंश्योरेंस एडवाइजर्स हैं, उनको भी इसका फायदा मिले। क्योंकि नए एडवाइजर्स जो इस फील्ड में आते हैं उनको इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि उनको कैसे काम करना चाहिए। Thank you very much, God bless.